लास्ट वीडियो में हमने देखी थी bounded sequence आप देखेंगे unbounded above और unbounded below sequence unbounded above का मतलब क्या है कि sequence की एक ऐसी value जिससे हमारी सारी value छोटी हो अब इसे हम unbounded की use कर रहे हैं हम बात करते है sequence n की हम इसमें 1 by 1 natural number रखेंगे 1 2 3 up to infinite तक जाएगा तो हमें unbounded above निकालने के लिए एक ऐसा m exist कराना होगा जिससे sequence की सारी value छोटी है पर इसमें जदी हम बात करेंगे सबसे बड़ा m की आएगा infinite, infinite को किसी के साथ compare तो कर नहीं सकते क्या value होगी इस वएसे एक ऐसी sequence जिसमें हमारा upper bound exist ना करें तो हम उसे क्या बोल देते हैं unbounded above sequence similarly unbounded below sequence यानि की एक ऐसी sequence जिसमें हम lower bound को ना मिल पाए हमारा कि हम find ना कर पाएं कि हमारा lower bound कैसे होगा जैसे minus 1 की minus n की बात कर लें हम natural number अलग लग लग पूट करेंगे minus 1 minus 2 minus 3 अब 2 minus infinite अब minus infinite सबसे चोटी value होगी पर वो क्या होगी इससे हम measure नहीं कर सकते इस वज़े से हमारा इसकी सबसे चोटी value sequence की यानि कि एक SM exist नहीं करा पारे जिससे हमारी sequence की सारी value बढ़ी हो कोई भी एक SM की बात नहीं कर पारे तो इस तरीके की sequence हमारी क्या इसमें lower bound नहीं होगा lower bound नहीं होगा तो यह unbounded blow sequence हो जाएगी यानि कि bounded blow sequence नहीं होगी अब unbounded sequence की भी definition यहीं से आती है कि यदि किसी भी sequence में हमारा upper bound या lower bound इन दोनों में से एक भी exist ना करे या दोनों ही exist ना करे इस तरीकी की sequence हमारी क्या हो जाती है unbounded sequence हो जाती है दोनों example आपके सामने है n और minus n